यो व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to another new game play video तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं लास्ट डे रूल सर्वाइवल हाँ काफ़ी दिनों बाद दोबारा से आज Carlo लौट आया है। मेरे यार थोड़े पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से काफ़ी दिनों से मैं वीडियो वगैरह नहीं बना रहा था बट आपसे गाइस वीडियो रेगुलर आएगी तो चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करके रखना। खैर, आप लोगों को याद होगा मेरे पास है lios की टेस्ट सर्वर के एक्सेस, जिसके अंदर है भाई ऐसी ऐसी चीज़ें जो कि अभी तक lios के अंदर आया ही नहीं है। यानी कि आने वाले अपडेट पे lios के अंदर जो जो चीज़ें आएगा वो इस वाली lios के अंदर ऑलरेडी आ चुका है। तो मैंने अगले वाले एपिसोड पे, मेरा मतलब अगले वाले वीडियो पे lios का, उस पर मैंने आपको कुछ चीज़ें तो दिखा दिया था, जैसे कि एक टैंक दिखाया था जो कि आने वाले अपडेट पे ऐड हो जाएगा, और साथ ही साथ एक लॉन्चर भी दिखाया था जो कि आपको सीधा लॉन्च कर देगा एंड उसके मदद से आप बस 50 फ्यूल वहाँ पे डाल दोगे और फिर एक जगह से दूसरी जगह तक जा सकते हो बिना किसी गाड़ी का, वो भी उड़ते हुए। मतलब कि आपके पास ग्लाइडर नहीं है तो बिना ग्लाइडर का आप ग्लाइडर का मजे ले सकते हो। तो उसी टाइप का और भी काफी सारे नए नए चीजें तो इस गेम के ऊपर है, लेकिन आज हम कुछ अलग चीज देखने जा रहे हैं जो कि ऑलरेडी गेम के ऊपर आ चुका है, यानी कि आप भी उसे अभी के अभी यूज कर सकते हो। काफी सारे भाई लोगों को ऑलरेडी पता है उसके बारे में, बट मैंने अभी तक कभी यूज नहीं किया क्योंकि उसमें थोड़ा सा टिकट वगैरह लगता है जो कि मेरे पास नहीं था। बट मैंने सोचा यार lios की टेस्ट सर्वर का एक्सेस तो अपने पास है ही, जिसके अंदर अपने को मिलता है अनलिमिटेड टिकट्स, डेली क्लेम करने का मिलता है भाई तीन चार हजार करके, तो अनलिमिटेड ही हो गया ना। तो आज गाइस मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप लोग कैसे इजीली अनलिमिटेड फार्म कर सकते हो सिर्फ दो मिनट के अंदर, यानी कि दो मिनट के अंदर आप पूरा का पूरा सल्फर से चेस्ट भी भर सकते हो। तो उसके लिए हमको ओर माइन को GIANT ORE MINE पे कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले गाइस हम कन्वर्ट करने वाले हैं एक स्टोन माइन को। तो उसके लिए ना मैं स्टोन माइन के चारों तरफ से बेसल लगा के इसको पूरा का पूरा पैक करने पे लग जाता हूँ, क्योंकि भाई ये जैसे ही जाइंट माइन पे कन्वर्ट हो जाती है ना, कोऑर्डिनेट शो हो जाती है पूरी की पूरी सर्वर की, बंदे को पता लग जाएगा कि भाई कहाँ पे GIANT ORE MINE है। तो हो सकता है कि भाई कोई बंदा आ जाए थर्ड पार्टी करने के लिए, इसीलिए भाई मैं सबसे पहले अपने स्टोन माइन को पूरा का पूरा कवर कर दूंगा वुड से। उसके बाद ही भाई मैं अपने स्टोन माइन को जाइंट माइन पे कन्वर्ट कर दूंगा, ताकि अगर कोई भी बंदा आए तो भी उसको कुछ भी ना मिले, मैं अकेला ही सब कुछ लूट लूं काफ़ी इजीली। अपने माइंड को कवर करने के लिए थोड़ा सा वुड वगैरह कम पड़ जाते तो मैं ना थोड़ा बहुत और ट्रीज वगैरह कट करके वुड कलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद अच्छे से उसको पैक करेंगे, फिर कैबिनेट भी हमको लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं कैबिनेट ना लगा के सिर्फ वुड से पैक करके रख दूंगा तो हो सकता है जो बंदा थर्ड पार्टी करने आए वो बंदा आके वो खुद का कैबिनेट लगा के मेरे को उसी के अंदर फंसा दे और फिर तरपा तरपा के मारेगा भाई वो बंदा हमको। ओके, तो मेरे पास सोलह सौ वुड तो हो चुका है। काम करता हूँ कैबिनेट बना लेता हूँ। कैबिनेट बनाने के लिए वन थाउजेंड वुड मेरा चला गया, अभी बाकी रहा बस छः सौ वुड।
600 वुड शायद से कम पड़ सकता है तो मैं नहीं चाहता कि भाई मैं दोबारा से आऊँ ट्रीज कट करने। तो एक काम करता हूँ, एक दो ट्रीज और कट करके ही चलते हैं ना, ओके। तो I think इतना भाई काफ़ी रहेगा, अभी फटाफट से चलते हैं। जिस माइन को हम कवर कर रहे थे उसी माइन के पास और उस माइन को पूरा का पूरा अच्छे से कवर करते एंड फिर उसको कन्वर्ट करेंगे जाइंट माइन पे। ओके माइंड के पास तो हम पहुंच चुके हैं, इसको फटाफट से कवर करते हैं। कैबिनेट तो अपना बन चुका है, बस मेरे को यहाँ पे अपना एक कैबिनेट को प्लेस करना पड़ेगा। उसके लिए मैंने यहाँ पे नीचे की तरफ एक बेसल लगा देता हूँ। एंड मेरे पास भाई एक डोर लॉक भी था, जिसको मैंने यहाँ पे डोर लॉक लॉक भी लगा दिया, ताकि भाई अपना आना जाना भी बने रहे मस्त। ऐसा नहीं कि भाई हमको वॉल तोड़ के बाहर जाना पड़ रहा है। खैर अभी ना गाइस हमको एक टूल खरीदना पड़ेगा जिससे कि हम अपने माइंड को जाइंट माइन में कन्वर्ट कर पाएंगे, जो कि ये देखो ये वाली टूल, इसका नाम है सुपर और डिटेक्टर। तो आप इस टूल को दिन में सिर्फ पांच बार ही खरीद सकते हो एक दिन में, उसके बाद नेक्स्ट डे आप दोबारा से खरीद सकते हो। तो फिलहाल मैंने एक टूल तो देखो खरीद लिया है और उसको मैंने अपने हाथ पे पकड़ लिया। फिर अब माइन के पास में आओ, फिर यहाँ पे देखो ऑप्शन आ जाएगा इसको सुपर माइन में कन्वर्ट करने का, बस वहाँ पे दबा दो और अभी देखो भाई यहाँ पे कुछ काला जादू वगैरह होने वाला है, जिसके बाद अपनी जो स्टोन माइन है वो बन जाएगा जाइंट स्टोन माइन। तो वेट करते थोड़ा सा भाई, थोड़ा सा तो टाइम लग ही जाएगा अपने इस नॉर्मल स्टोन माइन को जाइंट स्टोन माइन में कन्वर्ट होने पे। तो यहाँ पे देखो नीचे पे एक लाइन जा रही है, धीरे धीरे कम हो रहा है ये वाली लाइन, ये वाला है। तो वही पीला वाला लाइन भाई जैसे ही धीरे धीरे पूरा कम हो जाएगा, एकदम खत्म सा हो जाएगा, उसके बाद ही I think अपना स्टोन माइन जाइंट माइन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वेट करते भाई, देखते कब तक अपना स्टोन माइन जाइंट माइन में कन्वर्ट होता है। एंड गाइस काफ़ी सारे भाई लोगों को ये लगता है कि मैं जो अभी ये lios खेल रहा हूँ जिसके अंदर मुझे टिकट्स वगैरह फ्री में मिल रहा है, ये चाइनीज़ वर्जन का lios है। भाई ये चाइनीज़ वर्जन का lios बिल्कुल भी नहीं है, ये lios सिर्फ टेस्टिंग के लिए है, इसके अंदर सारी चीज़ें टेस्ट किया जाता है और कुछ नहीं। तो फिलहाल गाइस अपना जो माइन है ये देखो जाइंट माइन में बस कन्वर्ट होने ही वाला है, बस और थोड़ा सा बचा है, कुछ ही सेकंड के अंदर अपना नॉर्मल स्टोन माइन, ओ भाई साहब यार ये तो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया। ओ भाई ये काफी ज्यादा सही है यार। और ऊपर देखो कोऑर्डिनेट भी आ चुका है, यानी कि अभी सारे के सारे बंदों को पता लग चुका है कि इस सर्वर की कौन सी लोकेशन पे जाइंट स्टोन माइन है। तो हमको फटाफट करना पड़ेगा। मैं निकालता हूँ अपना stone axe, sorry stone axe नहीं आयरन एक्स, और आयरन एक्स से इसको तोड़ने पे लग जाता हूँ। भाई इसको तोड़ने में तो थोड़ा बहुत टाइम लग ही जाएगा क्योंकि ये बहुत बड़ा है यार। और इसको तोड़ के हम देखने वाले हैं कि आखिरकार स्टोन माइन से हमको कितना स्टोन मिलता है, जिससे कि आपको भी पता लग जाएगा। और उसके बाद भाई आपके ऊपर है कि आपको टिकट वेस्ट करना चाहिए या नहीं। अभी देखो ये जो टूल है ना, इस टूल को सिर्फ आप वन टाइम ही यूज कर सकते हो, यानी कि अगर आप एक बार खरीदते हो एंड एक टूल की कीमत होता है 29 टिकट्स, तो आपको 29 टिकट्स देके इस टूल को खरीदना पड़ेगा। उसके बाद आप सिर्फ एक ही और माइन को कन्वर्ट कर सकते हो, दो और माइन को बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। ये टूल तो काफी टाइम पहले गेम पे आ गया था, बट मैंने कभी ट्राई नहीं किया था, तो यहाँ पे ट्राई कर लिया। और मुझे पता है काफी सारे भाई लोगों ने ऑलरेडी इसको ट्राई कर लिया होगा, बट अभी भी काफ़ी सारे भाई लोग इस चीज़ को ट्राई नहीं भी किया होगा। तो जिन्होंने भी ट्राई नहीं किया होगा उनको अभी पता लग जाएगा कि इस टूल की मदद से आप कितना फार्म कर सकते हो। बट कुछ खबर ऐसा आ रहा है कि ये जो टूल है ये काफ़ी जल्दी गेम से हट जाने वाला है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को ये टूल पसंद नहीं आया है। हाँ, मेरे को भी ये टूल पसंद तो नहीं आया, क्योंकि इस टूल का मतलब यही बनता है कि भाई जिसके पास पैसा है वही सर्वर जीतेगा। क्योंकि देखो अगर किसी के पास ज़्यादा पैसा है तो उसके पास ज़्यादा टिकट्स होगा, फिर वो बंदा क्या करेगा, बस थोड़े टाइम के लिए गेम पे आएगा और ऐसे ही भाई चार पांच आईडी लेके आ जाएगा। और मान लो चार आईडी लेके आता है बंदा, चारों आईडी पे पाँच पाँच करके अगर वो बंदा ऐसे टूल खरीदता है, खरीदने के बाद अगर वो बंदा ऐसे फार्म करेगा ना भाई, फार्मिंग की भंडारा लगा देगा वो, वो एक दिन के अंदर इतना फार्म कर देगा जितना आप पूरा सर्वर पे भी नहीं कर पाओगे। बंदे के पास फार्मिंग की कमी बिल्कुल भी नहीं होगा। फिलहाल ये जाइंट स्टोन माइन तो बस टूटने ही वाला है और टूटने के बाद देखेंगे भाई आखिरकार कितना स्टोन कलेक्ट हुआ। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली अपना पूरे का पूरा स्टोन माइन फूट चुका है एंड भाई अपने पास स्टोन आया है पूरे के पूरे तीस हजार स्टोन। अभी आपके ऊपर है कि आपको टिकट्स लगाना चाहिए या नहीं इसके लिए। अभी मैं कुछ नहीं बताने वाला भाई, अगर आपके पास टिकट्स है तो लगाओ, अगर आपका मन करता है तो लगाओ, नहीं करता तो नहीं लगाओ, आपके ऊपर है पूरा। अगर मैं अपना बताऊं तो देखो मैं कभी-कभी इस टूल का यूज़ तो करूंगा ज़रूर से, बट ऐसा नहीं कि भाई बहुत ज़्यादा। मान लो एक सर्वर पे सिर्फ तीन चार बार ही मैं इसका यूज़ कर सकता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। फिलहाल गाइस अभी मैं आ चुका हूँ एक दूसरे सर्वर पे, बस आपको ये दिखाने के लिए कि दूसरे जो ओर माइन है उससे कितना कितना हमको रिसोर्सेस मिलता है। जैसे कि आयरन हो गया, सल्फर हो गया और भी टाइटेनियम वगैरह भी देखेंगे कि टाइटेनियम पे भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहले अभी मेरे को ना एक सल्फर माइन ढूंढना पड़ेगा और ये रहा ये टूल। एंड गाइस मैं दूसरे सर्वर पे इसलिए आया क्योंकि वो जो सर्वर था ना वो ख़त्म ही हो गया। खैर देखो आप टाइटेनियम माइन को भी जाइंट माइन में कन्वर्ट तो कर सकते हो, बट मैं अभी नहीं कर रहा क्योंकि मेरे पास स्टील का एक्स बिल्कुल भी नहीं है, तो करके भी कोई फ़ायदा नहीं है, मैं इसको नहीं तोड़ पाऊंगा। इस टूल को गाइस आप पेड़ को छोड़ के आप सारे के सारे माइन पे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आपका एनर्जी माइन हो गया, एनर्जी माइन को भी आप सुपर माइन में कन्वर्ट कर सकते हो एंड टाइटेनियम को भी कर सकते हो एंड स्टोन सल्फर तो है ही, बस पेड़ को नहीं कर सकते हो। फिलहाल गाइस अभी मैं आ जाता हूँ एक सल्फर माइन के पास में और सल्फर माइन को मैं अभी कन्वर्ट करने वाला हूँ एक सुपर सल्फर माइन पे। तो मैंने इसको कन्वर्ट होने के लिए लगा दिया है। अभी यहाँ पे कुछ काला जादू वगैरह होगा, उसके बाद ही अपना सुपर माइन बनेगा ये। ओके भाई अपना सल्फर माइन तो देखो कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है भाई बड़ा होने के बाद। खैर चलो ठीक है, अभी लग जाता है इसको तोड़ने पे, तो इसको तोड़ के देखते हैं कितना माइन मिलता है। ऑलराइट गाइस, तो मैं काफ़ी देर से इस माइन को तोड़ने पे तो लगा हूँ और ये काफ़ी जल्दी टूटने भी वाला है। ओके तो ये टूट चुका है एंड अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि हमको कितना सल्फर मिला है। हमको गाइस मिला है पूरे के पूरे साढ़े छः हज़ार सल्फर, यानी कि छः हज़ार पाँच सौ। स्टोन हमको मिला था तीस हज़ार एंड सल्फर मिला छः हज़ार पाँच सौ।
टाइटेनियम और एनर्जी माइन को मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि उसको तोड़ने के लिए जो टूल चाहिए वो मेरे पास अभी नहीं है। तो ये रहा एनर्जी माइन, आप एनर्जी माइन को भी जाइंट माइन में कन्वर्ट तो कर सकते हो, बट मैं अभी नहीं कर रहा। फिलहाल गाइस मैं एक और टूल खरीद लेता हूँ और इसको हम यूज़ करेंगे एक आयरन माइन के ऊपर। ओके गाइस, तो इधर आके मैंने एक आयरन माइन को भी जाइंट आयरन माइन पे कन्वर्ट तो कर दिया है। फटाफट से इसको तोड़ के देखते हैं कि आखिर हमको इससे कितना आयरन मिलता है। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली अपना आयरन माइन भी बस टूटने ही वाला है। Let's go भाई, टूट जा, टूट टूट गया गाइस। एंड भाई आयरन भी हमको मिलता है 6500 एंड जो अपना स्टील है, स्टील मिलता है भाई 65। वैसे आयरन थोड़ा सा कम हो गया यार, क्योंकि देखो सल्फर और आयरन एक ही मिल गया, सेम क्वांटिटी में मिल गया, तो आयरन हमको थोड़ा सा ज़्यादा मिलना चाहिए था ना। खैर चलो ठीक है, अभी तो आपको पता लग ही गया होगा कि कौन सी सुपर माइन से कितना और मिलता है। अभी इस टूल को आपको यूज़ करना है या नहीं, ये पूरा आपके ऊपर है। फिलहाल आज के इस वीडियो पे इतना ही था गाइस। I hope आप सभी लोगों को ये वाली GAMEPLAY वीडियो जरूर से अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ इसके नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right.